हाय लर्नर्स, हम आ गए हैं अपने अगले लेक्चर में, अपनी अगली वीडियो में, जिसमें हम लोग बात करेंगे कॉन्सेप्ट एक्सक्रीशन के बारे में। इस वीडियो में हम एक्सक्रीशन पढ़ेंगे ह्यूमन बीइंग्स के अंदर या ह्यूमंस के अंदर। एक्सक्रीशन कैसी प्रोसेस होती है और इस एक्सक्रीशन की प्रोसेस के लिए हमारे पास किस तरह के स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स हैं, इस पूरे लेक्चर में हम लोग उन्हीं प्रोसेसेस के साथ और उन्हीं ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम के साथ डील करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए इस लेक्चर को। Have a look here. सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि एक्सक्रीशन वर्ड का क्या मतलब होता है। आप लोगों ने इनिशियली इस चैप्टर में मेटाबॉलिज्म प्रोसेसेस के बारे में तो पढ़ा ही होगा। अगर आपने नहीं भी पढ़ा या आपको अभी रिमेंबर नहीं है तो मैं आपको फिर से बता दूं कि जितनी भी केमिकल रिएक्शंस हमारी बॉडी के अंदर होती हैं, जितनी भी केमिकल रिएक्शंस हमारी बॉडी में होती हैं, उन सभी केमिकल रिएक्शंस का सम टोटल मेटाबॉलिज्म कहलाता है। दूसरे शब्दों में कहूं, the sum total of all the chemical reactions occurring in our body is known as metabolism. Sir, ये तो हुई किताबी भाषा, जरा मेंटोस जिंदगी में भी बताइए ना कि ये क्या है। तो समझिए, जैसे कि आपने कोई फूड खाया, आपने जो फूड लिया उस फूड से न्यूट्रिशन निकालने के लिए बहुत सी प्रोसेसेस हुई, राइट? आपके फूड में से इसेंशियल और नॉन इसेंशियल सब्सटेंसेस रिलीज हो गए। कुछ नॉन इसेंशियल सब्सटेंसेस जिसकी नीड आपकी बॉडी को नहीं थी, वो एक सिस्टम या एक प्रोसेस के थ्रू आपकी बॉडी से बाहर निकल गए। हुई ना केमिकल रिएक्शन कि जो एसेंशियल सब्सटेंसेस थे वो अलग हुए और जो नॉन एसेंशियल सब्सटेंसेस थे वो अलग हुए। सर, लेकिन ये प्रोसेस केमिकल कैसे हुई या केमिकल रिएक्शन कैसे हुई, ये सवाल भी आपके मन में आ रहा होगा। अरे भाई, आपने पढ़ा था ना डाइजेस्टिव सिस्टम में कि बहुत से एंजाइम्स, बहुत से एसिड्स या जूसेस आपके इस डाइजेशन के प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए या आपके फूड को ब्रेक डाउन करने के लिए अपना रोल प्ले करते हैं। तो अब हुई ना केमिकल रिएक्शन सर, करेक्ट। तो समझिए वही है कुछ मेटाबॉलिक एक्टिविटीज आपकी बॉडी की। सो बच्चों, the metabolic activities in the body generate many kinds of waste, including nitrogenous waste, which are harmful for the body and hence needed to be removed. Sir, ये नाइट्रोजनस वेस्ट क्या होते हैं, ये चीज जरा बताइए ना। बच्चों, नाइट्रोजनस वेस्ट की अगर मैं बात करूं तो जैसे कि यूरिया, जैसे कि आपकी बॉडी का यूरिक एसिड, बच्चों और भी कई तरह के आपकी बॉडी में नाइट्रोजनस वेस्ट जो है वो बनते हैं। सर, क्या इनके अलावा और भी नाइट्रोजनस वेस्ट होते हैं? बिल्कुल, ये नाइट्रोजनस वेस्ट जो है ये आपके एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर से भी बनते हैं, जैसे कि यूरिन भी एक तरह का वही वेस्ट है। इनके अलावा आपकी बॉडी में जो स्वेटनिंग होती है या फिर जो स्वेट है वो भी एक तरह का एक वेस्ट ही है बच्चों, ये चीज ध्यान रखिएगा। इस स्वेट के अलावा आप जानते हैं कि आप CO2 या कई अदर गैसेज जो हैं बॉडी से बाहर करते हैं, वो भी एक तरह का वेस्ट है बच्चों, जो हमारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज के बाद बॉडी से रिलीज होता है। आई होप कि आपको ये चीज तो बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी। तो चलिए आगे देखते हैं कि ये हमें क्या बताता है। ये सभी जो हैं बच्चों ये हार्मफुल होते हैं हमारी बॉडी के लिए, और मैंने आपको कुछ प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि आपकी बॉडी के अगर दो मैं मेजर वेस्ट के बारे में बात करूं तो बच्चों दो मेजर वेस्ट हमारी बॉडी के कौन से होते हैं। वैसे तो बहुत से वेस्ट जो है हम बॉडी से रिमूव करते हैं, लेकिन यहां हम बात कर रहे हैं मेजर वेस्ट के बारे में। तो बच्चों कौन से होते हैं वो दो मेजर वेस्ट? जैसे कि मैंने बताया था, एक आपको कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरा जो हमने बात की थी बच्चों किसकी, यूरिन की। ध्यान रखिएगा ये हमारी बॉडी के दो मेजर वेस्ट होते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए, सो एक्सक्रीशन एक ऐसी प्रोसेस है बच्चों, ध्यान रखिएगा, excretion is a process by which these wastes are removed from the body. In nitrogenous wastes को या फिर इन वेस्ट्स को बॉडी से रिमूव करना, वो प्रोसेस है एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन वो प्रोसेस है जिससे हम इसको रिमूव करते हैं। आई होप कि आपको ये चीज जो है वो समझ आई हो। बच्चों कई तरह के ऑर्गेनिजम्स जो है वो आपको देखने को मिलते हैं।
ये कई टर्म्स जो अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे वो शायद आपको ncert में ना मिले, लेकिन आपके उस एडिशनल नॉलेज वाले बकेट के लिए या बैग के लिए ये बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा। तो क्या है ये नॉलेज? ये है जैसे कि सबसे पहले हम बात कर रहे हैं यहाँ पे अमोनोटेलिक ऑर्गेनिजम्स के बारे में। ये अमोनोटेलिक क्या होते हैं सर? अमोनोटेलिक का मतलब है कि ऐसे ऑर्गेनिज्म, आपको नाम से ही पता लग रहा होगा, अमोनिया NH3 आपने पढ़ा होगा ना। सो अमोनिया क्या होता है? एक मोस्ट टॉक्सिक excretory प्रोडक्ट होता है बच्चों। कई तरह के excretory प्रोडक्ट्स बनते हैं बॉडी में, राइट? तो उनमें से जो मोस्ट टॉक्सिक यानी कि सबसे ज्यादा जहरीला जो आपकी बॉडी के लिए है, जहरीला मतलब जो ज्यादा जिसमें, अ, नॉन इसेंशियल सब्सटेंसेस हो हमारी बॉडी के हिसाब से, उसको हम मोस्ट टॉक्सिक का नाम दे रहे हैं यहाँ पे। तो उनको ऑर्गेनिजम्स को हम अमोनोटेलिक ऑर्गेनिजम्स बोलते हैं। कई ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो बॉडी से एक्सक्रीट जो करते हैं वेस्ट, वो किस फॉर्म में करते हैं? अमोनिया की फॉर्म में करते हैं। किस फॉर्म में करते हैं? अमोनिया की फॉर्म में करते हैं। सर ये ऑर्गेनिज्म किस तरह के होते हैं, ये ऑर्गेनिज्म कौन होते हैं? बच्चों इन ऑर्गेनिजम्स में बहुत से ऐसे ऑर्गेनिजम्स आते हैं जिनके बारे में आप जानते हो, लेकिन जरा देखो तो सही ये कैसा वर्ड है यहाँ पे, अमोनोटेलिज्म। क्या कहता है ये अमोनोटेलिज्म हमें? ये अमोनोटेलिज्म का मतलब है the process of excreting ammonia from the body. Body से अमोनिया का निकलना। अमोनिया तो एक वेस्ट हो गया, अमोनिया तो एक टॉक्सिक वेस्ट हो गया, लेकिन जो प्रोसेसिंग है उस वेस्ट को निकालने वाली, उसको हम क्या बोलते हैं? अमोनोटेलिज्म। ध्यान रखिएगा बच्चों, कई प्रोटोजोआ ऐसे होते हैं जैसे कि अमीबा का आप लोगों ने नाम पढ़ा है। ये अमीबा किसके अंदर आता है? ये आपके अमोनोटेलिक ऑर्गेनिजम्स के अंदर आता है। बच्चों कई स्पॉन्जेस आपने पढ़े होंगे, आपने सुना होगा, ये भी इसी के अंदर आते हैं। बच्चों आपने टेडपोल के बारे में सुना होगा, फ्रॉक्स के बारे में सुना होगा, क्रोकोडाइल्स के बारे में सुना होगा। ये भी क्या करते हैं? ये एक्सक्रीट आउट करते हैं अमोनिया को। और ऐसे बहुत से और भी ऑर्गेनिजम्स हैं, they are ammonotelic in nature. I hope कि आपको ये चीज जो है वो समझ आई हो। चलिए अगले देखते हैं जो बच्चों यहां पे अगले हैं ureotelic. What is the mean of ureotelic here? यानी कि वो ऑर्गेनिज्म जो अपनी बॉडी से यूरिया एक्सक्रीट आउट करते हैं, ये भी एक तरीके का वेस्ट मटेरियल होता है। और ये बॉडी में कहाँ से बनता है बच्चों? जो भी आप फूड इंटेक करते हो, बॉडी उस उनकी बॉडी के अंदर हमारी, चाहे वो फूड से रिलेटेड हो या अदर प्रोसेसेस से रिलेटेड हो, जितनी भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती हैं उन मेटाबॉलिक एक्टिविटीज से जो वेस्ट बन रहा है वही हमारा क्या है, मेटाबॉलिक वेस्ट है। और ये अलग-अलग तरह के हो सकते हैं अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में, इसलिए हम इनको डिफरेंट पार्ट्स में स्टडी कर रहे हैं। तो ये आपका हो गया यूरिया विच इज इस, और इस एक्सक्रीशन की प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, हम या इस तरह के ऑर्गेनिज्म को हम नाम देते हैं यूरियोटेलिज्म। ये कई ये प्रोसेस को हम बोलते हैं यूरियोटेलिज्म। जो एनिमल्स होते हैं बच्चों, इस तरह के जो एनिमल्स आप देखते हो, इस तरह के एनिमल्स जो एक्सक्रीट करते हैं यूरिया को, इनको हम नाम देते हैं यूरियोटेलिक एनिमल्स। बहुत से एनिमल्स बच्चों आपने सुना होगा, इंक्लूडिंग मैन और या फिर ह्यूमंस। तो बच्चों अर्थवॉर्म जैसे हो गए या फिर मैन हो गए या शार्क हो गई। उसके अलावा जैसे आपके कई कार्टिलेजिनस फिशेज होती हैं जिनकी बॉडी कार्टिलेज से मेडअप होती है, सॉफ्ट बोन से मेडअप होती है, वो भी इस तरह के प्रवृत्ति के होते हैं या इस तरह का नेचर शो करते हैं एक्सक्रीशन के प्रोसेस में। चलिए ये चीज भी आपको काफी अच्छे से समझ आई होगी। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे यूरिकोटेलिक, वो थे यूरियोटेलिक और ये हैं यूरिकोटेलिक। चलिए तो बच्चों देखो, एक्सक्रीशन जो यहां हमें देखने को मिल रहा है वो क्या है, यूरिक एसिड का, राइट, यूरिक एसिड बॉडी से निकालना। तो बच्चों this is known as the uricotelism, इनको हम क्या बोलते हैं, uricotelism. And the animals will excrete this acid which are called uricotelic animals. Telism होना एक प्रोसेस है, ठीक है, ये होना एक प्रोसेस है। उसी तरह से प्रीवियस उसमें भी हमने कई प्रोसेसेस देखी और इस तरह के एनिमल्स को हम क्या बोल रहे हैं जो एक्सक्रीट कर रहे हैं, ये इस तरह के एनिमल्स को हम क्या बोल रहे हैं, यूरिकोटेलिक एनिमल्स। बच्चों ये चीज ध्यान रखिएगा। सो यूरिकोटेलिक एनिमल्स कौन-कौन से होते हैं, ज्यादातर अगर मैं कहूं तो इंसेक्ट्स भी आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं। उसके अलावा जो आपके बर्ड्स होते हैं वो भी इसी तरह के यूरिकोटेलिक ऑर्गेनिजम्स के अंदर आते हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए तो बहुत से इंसेक्ट्स हो गए आपके, रेप्टाइल्स जैसे कि लिजार्ड हो, स्नेक्स हो, ये भी यूरिकोटेलिक प्रवृत्ति के होते हैं। उसके अलावा जैसे हम बर्ड्स के बारे में बात कर रहे हैं बच्चों, तो वो भी इसी तरह के जीवों के अंदर, ऑर्गेनिजम्स के अंदर आते हैं। आई होप कि आपको ये चीज जो है वो समझ आई हो। ओके, अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे human excretory system के बारे में। बच्चों मैंने कहा था कि जब भी हम किसी सिस्टम के बात करते हैं तो हम उस सिस्टम को बनाने वाले ऑर्गन्स या उनके पार्ट्स को जरूर डिस्कस करते हैं। बच्चों यहाँ आपको स्क्रीन पर ये फिगर तो बनी हुई दिख रही होगी, और अगर मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं आपके Boards के, तो बच्चों ध्यान रखिएगा ये टॉपिक अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है। बच्चों ये टॉपिक जो है ये 5 स्टार इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। बहुत बार इस पे से सवाल पूछा जाता है और बहुत बार पूछा गया है। मैं ये कह सकता हूं कि ये फ्रीक्वेंटली आने वाले टॉपिक्स में से एक है जिन पे सवाल हर साल लगभग पूछे ही जाते हैं। तो बच्चों इसको बनाने वाले जो आपके ह्यूमंस में excretory system में कंसिस्ट किस किस से होता है, अ पेयर ऑफ किडनीज। आपको यहाँ क्या देखने को मिल रहा है, अ पेयर ऑफ किडनीज। बच्चों ये एक एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है। अगर हम kidney के बारे में बात करें यहाँ पे, सो द किडनीज जो आपकी पेयर में प्रेजेंट होती है, तो ये क्या है, ये एक्सक्रीशन में अपना रोल प्ले करती है। ये एक एक्सक्रीटरी मटेरियल मैं इसको बोल सकता हूँ, इसके पास होते हैं जिनके बारे में हम लोग आगे डील करेंगे। तो बेसिकली ये एक्सक्रीशन की प्रोसेस में अपना रोल प्ले करती है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है बच्चों, ठीक है। तो ये मेजर रोल एक्सक्रीशन में कर रही है बच्चों। उसके अलावा आप यहाँ पे देखते हैं वन पेयर ऑफ यूरेटर्स, तो ये आपके यहाँ पर हो गए यूरेटर्स, यानी कि मैं इनको क्या बोल सकता हूं, द यूरेटर्स। बच्चों ये जो यूरेटर्स होते हैं, ये यूरेटर्स एक तरह से ट्यूब की तरह होते हैं। कैसे होते हैं? ट्यूब की तरह होते हैं। और ये जो ट्यूब्स होती है ना, ये यूरिन को पास कराने में अपना रोल प्ले करते हैं, राइट, या फिर जो वेस्ट है उसको आगे पास कराने में अपना रोल प्ले करते हैं, पासेस द यूरिन. मैं ये भी इसको सिंपली कह सकता हूं, ये ट्यूब अपना रोल प्ले इस तरह से करती है। उसके बाद हम इसमें अगला पार्ट देखते हैं बच्चों, वो कौन सा है जिसको हम बोलते हैं अ यूरिनरी ब्लैडर। तो बच्चों ये जो यूरिनरी ब्लैडर होता है ना, ये एक तरह से रिजर्वियर का काम करता है। किसका काम करता है? रिजर्वियर का काम करता है, राइट। ये बात आपको समझ आ रही है ना? रिजर्वियर मतलब कि यूरिन को कुछ टाइम पीरियड के लिए ये रिजर्व करके रखता है, या फिर मैं कहूं कि स्टोर करके रखता है। आप इस डायग्राम को बहुत ध्यान से देखिए। अगर मैं कुछ प्रीवियस ईयर्स की बात करूं तो ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये डायरेक्ट पूछा गया है कि आपको ड्रॉ करना है ह्यूमन ह्यूमन excretory system को। यहां पर ये ध्यान रखिएगा, यूरिन रिजर्वियर के बारे में बात हो रही है कि कहीं आप सिर्फ और सिर्फ ये ही ना लिखा है ना, कहीं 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 आप सिर्फ ये लिखा है। ये रहा आपका ये यूरिन रिजर्वियर जो यहाँ पे हमारा हो गया, ठीक है। और इसके बाद जो लास्ट पार्ट की हम बात करते हैं बच्चों, वो कौन सा पार्ट है? वो है हमारा यूरेथ्रा।
क्या है? यूरेथ्रा। बच्चों ये जो यूरेथ्रा है ये कैसा है? ये जो यूरेथ्रा है ये एक एक्सटीरियर पोर्शन है। कैसा है ये? बाहरी पोर्शन होता है और ये जो है ये बाहर मतलब लाने में इस यूरिन को अपना रोल प्ले करता है। ये कुछ पार्ट्स हैं जो इस सिस्टम को बना रहे हैं, ये ऑर्गन, इस ऑर्गन सिस्टम को जो बना रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं बच्चों। देखिए ये एक इतनी बढ़िया जिफ है, ये इतनी बढ़िया छोटा सा आपके सामने ये जिफ है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सा मेरे को लग रहा है। किस पॉइंट ऑफ व्यू से? जो आपको हेल्प करेगा इसकी पोजीशन बताने में। बच्चों मैंने पहले भी आपको कहा है कि आपको पोजीशन ज़रूर पता होनी चाहिए कि किसी पार्ट की, किसी ऑर्गन की पोजीशन कहाँ पर होती है। तो अगर मैं कहूँ तो ये आपका पूरा पीछे आपको ये, आपको ये जो पीछे दिख रहा है ये आपका क्या है बच्चों? ये आपका वर्टिब्रल कॉलम है और यहाँ पर आपके इस वर्टिब्रल कॉलम के अंदर last thoracic third lumbar vertebra पे इसकी पोजीशन होती है किडनीज की। कई लोगों को क्या लगता है कि ये रही kidney, अरे ये रही kidney, भाई kidney तो यहाँ पर है हमारी, ऐसा लगता है ना, लेकिन नहीं, kidney यहाँ नहीं है, ये पोजीशन नहीं है। कहाँ पर ये पोजीशन आप देखिए जरा इस फिगर में ध्यान से, लास्ट थोरासिस रीजन और थर्ड लंबर वर्टिब्रा के पास बहुत सी बोन्स होती हैं, सर्वाइकल, थोरासिस, लंबर, जो कि आपको इस वर्टिब्रल कॉलम में देखने को मिलते हैं। तो उसमें इस नीचे लास्ट थोरासिस और थर्ड लंबर वर्टिब्रा के पास इसकी पोजीशन होती है। चलिए तो ये तो बात रही इसकी पोजीशन को जानने की। अगला बच्चों हम यहाँ पे देखें तो किडनीज कैसी होती है? रेडिश ब्राउन होती है। कैसी होती है? बीन शेप होती है, है ना, जैसा कि हमें दिख रही है। लेंथ की बात करें 10 to 12 centimetre length, 5 to 7 centimetre in width की अगर हम बात करें, थिकनेस की अगर हम बात करें तो 2 टू 3 सेंटीमीटर थिकनेस की होती है। एवरेज वेट की बात करें किडनीज की अगर एक एडल्ट के अंदर तो लगभग लगभग 120 से 70 ग्राम की किडनीज जो है वो हर kidney होती है। ये चीज ध्यान रखिएगा। ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए, राइट, कि उसकी जो, अ, अ, कॉन्फ़िगरेशन है वो किस तरह से है, ये चीज़ हमें ये बताती है, राइट। तो देखिए किस तरह से ट्रांसपोर्टेशन की प्रोसेस इसके अंदर हमें देखने को, अ, आई मीन, अ, जो वेस्ट को किस तरह से ट्रांसपोर्ट कर रही है वो इसके अंदर, और ब्लड कैसे आ रहा है इसके अंदर, वो चीज़ हम इसमें देखेंगे आगे। चलिए तो बच्चों ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन थी about the kidneys. I hope कि आपको ये चीज़ समझ आई हो। सवाल कैसा पूछा जा सकता है यहाँ तक इस पार्ट से, तो बच्चों वो है कि ड्रॉ करना है आपको diagram of human excretory system का। मैंने आपको पहले भी कहा कि ये इतना इंपॉर्टेंट है कि आप बार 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 जो है इस पे सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये आप ड्रॉ करेंगे ह्यूमन excretory system को। आई होप कि आपको ये चीज़ जो है वो अच्छे से समझ आई हो इस वीडियो के अंदर और आपको इसमें कुछ सीखने को ज़रूर मिला हो। तो इस लेक्चर में बच्चों इतना ही। आगे हम अपने लेक्चर में समझेंगे कि यूरिन का फॉर्मेशन किस तरह से होता है।
इस वीडियो में अभी इतना ही। अभी के लिए टाटा बाय बाय, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.